आज के modern time में सारे ही चीजों के pattern बदल गए हैं अब हमें दोस्तों के साथ किसी private बात करने के लिए कोने में जाने की ज़रूत नहीं पड़ती बलकि signals या इशारों से ही लगबग हम सारी बाते समझने लगते हैं मगर ऐसे में मुझे अपना एक और बच्पन भी याद आता है चाहा हम सब भाई बहर जब भी मिनके टीवी देखने के लिए साथ बैठा करते थे तो उसे दोरान एक एड स्क्रीन पर आती रहती थी और उसे देखते ही घर का माहूल बदल सा जाता था हम बच्चा पाटी टीवी का चानल चेंज करने के लिए दोरने लगते थे तो ममें सब कुछ देखके अचानक से किचन की दरफ कुछ जरूरी काम के लिए चली जाती थी पापा अचानक अपने फोन को स्क्रोल करने लगते थे जैसे उन्होंने कुछ देखा ही नहीं और घर में बैठी मेरी दादी वो तो बिना चश्मा पहने टीवी का रिमोट ढूनने लगते थी वो पता है क्या था? दरसल मैन फोर्स कॉंडम का आड था वो वैसे तो वो एड हम देख ही लेते थे क्योंकि उसके स्पॉंशर्शिप के चक्कर में हम अपना शो मिस करने का रिस्क बिलकुल नहीं ले सकते थे बगर उस सिचुएशन में न सब रियक्शन को देखने की क्योरिसिटी भी अलग ही रहती थी एसे ही आड डियुरेक्स कॉंडम डियुरेक्स निरोध का भी आया करता था हलो फ्रेंड्स माइनेम है सनाली नौटियाल और मैं आप सभी का हमारे चितना मंच के खास सेगमेंट हिचक में स्वागत करती हूँ यहां हिचकचाना बना है तो आज हम बात करने जा रहे हैं कॉंट्रसेप्शन यानि गर्ब निरोध और नस्बंदी के बारे में भारत में हाल में NFHS यानि National Family Health सर्वे हुआ जिसने देश के लोगों की आदतों में बदलाव की बात की है इस सर्वे में क्या हुआ वो मैं आपको शौट में बताती हूँ सर्वे के रिपोर्ट के कॉर्डिंग भारत में 10 में से 1 से भी कम पुरुष कॉंडम का यूज करते हैं यानि कॉंडम यूज करने वाले पुर्शों की संख्या हमारे देश में 10 प्रतिशत से भी कम है महिला अक्सर प्रेगनेंसी से बशने के लिए Contraceptive pills का स्तमाल करती है Contraceptive pills को हम बोलचाल की भाशा में गर्म निरोदा गोली भी कहते है जिसे लेने से pregnancy का खत्रा बिल्कुल कम हो जाता है Contraceptive pill को Eye pill, Unwanted 72, Prevent All, Novel pill के नाम से भी जाना जाता है आमतोर पर पिल्स का नाम लेते ही बहुत सारे सवाल खुमने लगते हैं जैसे बर्थ कंट्रोल पिल लेने से कोई side effect तो नहीं होता या फिर ये पिल्स कहीं fail तो नहीं हो जाएंगी इसे लेने से weight gain होता है क्या या फिर इसे use करने से future में contraception में कोई problem तो नहीं होगी दरसल इन पिल्स में दो हॉर्मोन होते हैं estrogen और progesterone जोकि सिर्फ महिलाओं में पाया जाता है estrogen hormone menstrual cycle को regulate करता है तो वहीं progesterone hormone pregnancy में female body को support करता है birth control या गर्ब निरोद गोली लेने से आपके शरीर के अंदर ovulation बंद हो जाता है ovulation मासिक चक्र यानी की menstrual cycle का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जब ovary में egg release होता है तब ovulation होता है ovary में अंडे के release होने पर वह स्पम से fertilize भी हो सकता है और कभी-कभी नहीं भी अब जब ovulation ही नहीं होगा तो X का उत्पादन भी नहीं होगा और जब X बनेंगे ही नहीं तो स्पम से मिलकर fertilize होने का खत्रा भी नहीं होगा तो कुल मिलाकर pregnancy का रिस्क भी नहीं ही रहेगा इसे आमतार पर oral contraceptive pill भी कहते हैं और यह pregnancy को रोकने का hormone भी इस तरीका है हमारे देश में आज भी गर्व निरोद की जिम्मेदारी महिलाओं की ही मानी जाती है और यही वज़ा है कि बड़ी संख्याय में महिलाएं अंचाहे pregnancy से बचने के लिए हर दिन गर्व निरोदा गोलियों का सेवन करती है लेकिन इन गोलियों के कई side effects भी है जिनके बारे में जानना ज़रूरी है और इन pills को लेने से पहले हमेशा अपनी डॉक्टर से consult करना भी उतना ही ज़रूरी है बात करें हम contraception के methods की तो इसमें जहां एक और हमने भी contraceptive pills की बात की तो वहीं दूसरा जो की सबसे commonly used method है वो है condoms condoms लगबख हर शहर के हर गली नुकर में आज की तारिक में medical store में पाया जाता है ये ना सेर्फ pregnancy को रोकने में मदद करता है बलकि STDs जैसे बिमारियों का risk भी बिलकुल कम कर देता है बात करें शहरों में condom यूज करने की तो वो भी कोई खास अच्छी रिपोर्ट नहीं दिखाती मात्र 13 प्रतिशत पुरुष ही condom का इस्तमाल करते हैं महीं 10 में से लगभख 4 महिलाएं pregnancy से बशने के लिए नस्बंदी का रास्ता अपनाती है यानि कि 38 प्रतिशत महिलाएं नस्बंदी करवाती है जिससे पता लगता है कि पुर्षों में औरतों के मुकाबले ये संख्या कितनी कम है और ये तब है जब सर्वे में 82 प्रतिशत पुर्षों ने स्विकार किया है कि उन्हें condom की health benefits पहले से मालूम है यूजुली मैंने females को ये कहते हुए भी सुना है कि उनके partner को protection या condoms ना यूज करने का major reason कुछ ऐसा सा है कि उन्हें कुछ अजीब सा लगने लगता है उन्हें मजा नहीं आता है या उन्हें sex करने के दौरान satisfaction नहीं मिलता है इन सब के अलावा चौकाने वाली रिपोर्ट ये भी है कि 35.1% पुर्षों का मानना है कि contraceptives यानि गर्ब निरोध एक मात्र women's business है यानि कि इन से उनका कोई लिना देना नहीं है वहीं 19.6% पुर्षों का ये भी कहना है कि contraceptives यूज करनी की वज़ा से महिलाएं कई लोगों के साथ sex करने लगती है ऐसे mentality का देश के पुर्षों में महिलाओं के प्रती होना बहुत गंबीर विशा है क्या वाकई में contraception सिर्फ महिलाओं के जिम्मेदारी है क्या सच में पुर्षों के हिस्से में सिर्फ enjoyment और महिलाओं के हिस्वे में responsibilities है क्या पुर्षों का फर्ज नहीं बनता अपनी पत्नियों के reproductive health का ध्यान रखनी में आखिर महिलाएं शिरुवाद से लेकर अंध तक मातर परिशानियों का जोला टांगने के लिए आई है और हाँ सही बात पर बिना हिचकी चाय अपनी आवाज जरूर खोलें धन्यवाद